Hello friends, welcome to my channel. आज हम white choco chips और dark choco chips बनाएंगे। इसके लिए हम यहाँ पे लिए हैं dark chocolate compound. इसको हम ग्रेटेड कर लिए हैं। ये आप ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं, नहीं तो किसी सुपरमार्केट में मिल जाएगा। ये लिए हैं white chocolate compound, इसको भी ग्रेटेड कर लिए हैं। चलिए अभी choco chips बनाना स्टार्ट करते हैं। पहले एक बर्तन में पानी गर्म कर लीजिए। जब पानी गर्म हो जाएगा तब आप इसमें एक स्पून रख दीजिए और इसके ऊपर एक माइक्रोवेव सेफ बाउल रखिए। अगर आपके पास ये नहीं है तो आपके इससे बड़ा थोड़ा सा बर्तन आप यूज कर सकते हैं। यहाँ हम एक चम्मच रख लिए हैं क्योंकि जैसे बाफ से पानी ऊपर ना आए। अभी हम इसको मेल्ट करने देते हैं। देखिए chocolate धीरे धीरे मेल्ट हो रहा है। अभी chocolate मेल्ट हो गया है। अभी हम इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब आप एक प्लास्टिक जिपर में इसको भर लेंगे। आप चाहे तो आपके आपके पास जो प्लास्टिक का थैली हुए आप इसको यूज़ कर सकते हैं, मगर इसमें पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। और बाउल में जिसमें आप chocolate मेल्ट कर रहे हैं इसमें भी पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। ठंडा हो गया है। अभी हम एक प्लास्टिक के थैली को एक ग्लास के ऊपर रख लेंगे और इसमें जो कंपाउंड है, जो chocolate को मेल्ट करके रखे थे, इसमें डालेंगे। आपके पास अगर जिपर पैक नहीं है तो आप चाहे तो किसी दूध की थैली को अच्छे से धो के सुखा के आप इसको यूज कर सकते हैं, नहीं किसी भी प्लास्टिक के थैली को आप यूज कर सकते हैं। चलिए अभी हम इसमें chocolate compound डाल देंगे। अभी इसको ऐसे टैप करके एक ऊपर में टाइट करके एक बांध लेंगे। अभी हम इसको ऐसे टाइट कर लेंगे और किसी भी प्लास्टिक को यहाँ पे बांध के इसको टाइट कर लेंगे, नहीं तो ऐसे ही आप टाइट कर सकते हैं। जैसे आप मेहंदी कोन बनाते हैं ऐसे ही बनाना पड़ेगा आपको। देखिए अभी हम एक बटर पेपर ले लिए हैं, इसके ऊपर हम choco chips बनाएंगे। चाहे तो आप एक ऐसे ही रबर यहाँ बांध सकते हैं। अभी हम यहाँ से एक छोटा सा कट करेंगे। अभी हम इसके ऊपर छोटा छोटा करके choco chips बनाएंगे।
ये ऐसे ही आपको बनाना पड़ेगा। ऐसे करके हम सारे बना लिए हैं। हम इसको फ्रिज में रख के निकाल देंगे। ऐसे ही हम white chocolate compound को मेल्ट करेंगे, जैसे dark chocolate compound को मेल्ट किए थे। ऐसे ही इसको ही हम एक एल्यूमिनियम फॉइल ले लिए। आप चाहे अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप एल्यूमिनियम फॉइल में भी बना सकते हैं। ये इजीली आपको मिल जाएगा और इसके बाद आप निकाल देंगे। इसको बनाने के बाद आप पाँच मिनट के लिए इसको फ्रिज में रख दीजिए। ये सेट हो जाएगा, तभी हम इसको निकाल देंगे। देखिए दोनों बन के तैयार हो गया। अभी हम इसको फ्रिज में पाँच मिनट के लिए रख दिए थे, तो इसको आप आराम से निकाल देंगे किसी चाकू में या तो किसी स्पून के मदद से आप इसको आराम से निकाल दीजिए। कितनी आसान से choco chips बन के तैयार हो गया। आप इसमें biscuit बना सकते हैं, केक में भी डाल सकते हैं, तो आप इसको इजीली घर में बना सकते हैं। देखिए दोनों बन के तैयार हो गया। कि कैसे इजीली आप इसको घर में बना सकते हैं। आप एक बार इसको बनाइए। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.